Hello everyone, इस वीडियो में बात कर लेते हैं hindustan zinc की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो hindustan zinc में आप देख रहे हो कि स्टॉक में आज एक सडन अप मूव देखने को मिला है और मूव के साथ साथ स्टॉक में जो तेजी थी वो ऑलमोस्ट अगर इस लेवल से आप देखते हैं तो यहाँ से स्टॉक ने आज अठारह साढ़े अठारह परसेंट का अप मूव दिखाया, सही चलते हुए नजर आया। और ऊपर की दिशा में अगर बात करें तो स्टॉक को जो हर्डल फेस हुआ फिर वो 400 निकल के हुआ, साइकोलॉजिकल लेवल सस्टेन नहीं कर पाया, क्लोजिंग 398 के आसपास हो गई। अब कल क्या होगा वो देख लेते हैं, बट उसके पहले भी न्यूज़ देख लेते हैं कि स्टॉक सडन मूव क्यों आया। यहाँ पे देखें तो India hindustan zinc hits 14 month high on silver prices. तो यहाँ पे सिल्वर प्राइस के जो है उसमें तेजी देखने को मिल रही है और जो सिल्वर प्राइस है वो ऑलमोस्ट जून 21 से अभी उसका सबसे ज़्यादा हाई आया है। इसी वजह से hindustan zinc के शेयर में भी करीब हर दिन एक ऊपर की दिशा में एक अपवर्ड मोमेंटम लग रहा था। एच यहाँ पे देखें hindustan zinc up for seventh straight session rising over 30% during the period. तो इसी वजह से स्टॉक में मूव हैगा। और यहाँ से अगर आप देखें तो जितने भी ये सेशन है लास्ट के, इन सभी को अगर देख लें तो ऑलमोस्ट स्टॉक ने अभी तक 40% के रिटर्न्स तो निकाल ही दिए हैं, तो सही चलते हुए नजर आ रहा है स्टॉक। आज की तेजी भी आपको पता चली गई क्या मूव है। कल देख लेते हैं क्या रहता है। कल के दिन स्टॉक अगर ऊपर की दिशा पकड़ेगा तो ये छोटा सा हर्डल फेस होगा 400 पे साइकोलॉजिकल लेवल, उसके बाद 408 के आसपास यहाँ कहीं हर्डल फेस होगा क्योंकि वो हाई हो गया है आज का। ये अगर सस्टेन करता है तो फिर स्टॉक जाने की दम रखता है 425 पे, क्योंकि सब फिर वही एक हर्डल है जहां पे स्टॉक में हैवी सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो ऊपर की दिशा में यहाँ से जब स्टॉक चलेगा तो साढ़े छः परसेंट पे अपने को 425 का लेवल दिखेगा और 425 के बाद जो नेक्स्ट टारगेट आएगा वो आएगा 436 के बाद, और 436 के बाद 450। वेल हालांकि इतनी तेजी से इतने ऊपर तो नहीं जाएगा, अंधेधुंध में अपन टारगेट नहीं लगाएंगे कि इतनी तेजी से भाग जाएगा। फिलहाल दो हर्डल मान के चल सकते हैं, 425 और 436। इनके लिए स्टॉक में जो मूव रहना पड़ेगा 436 जाने के लिए, वही आप देख लें तो 9% के आसपास का मूव चाहिए, तो काफ़ी सफिशिएंट होता है इतना। अब ये तो हुई ऊपर की दिशा के बाद कि अगर ऊपर जाएगा तब, और अगर स्टॉक यहाँ से पुल बैक दिखाता है छोटा मोटा तो क्या, क्योंकि आज एक सडन अप मूव रहा है, रिटर्न्स अच्छे बुक हुए होंगे ऊपर के इस लेवल पे। आप देखें सेल ऑफ इसीलिए हुआ क्योंकि रिटर्न्स बुकिंग हो गई यहाँ पे, तो प्रॉफिट बुकिंग हुई यहाँ पे, इसी वजह से स्टॉक में अब कल एक पुल बैक भी बन सकता है फ्रेश एंट्रीज के लिए, क्योंकि अगर एक दिन अच्छी रैली हो जाती है तो कल थोड़ा बहुत एक पुल बैक रहता है, इसीलिए तो कल अगर पुल बैक अपना बनता है तो पहला सपोर्ट यहाँ से नीचे की दिशा में 390 पे रह सकता है। फर्दर ड्रॉप डाउन मोमेंटम में अपना स्टॉक जाएगा यहाँ से 385, और 385 के बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट अपना रहेगा वो रहेगा यहाँ से 380 के आसपास। ये कुछ अपने क्लोज बाय सपोर्ट है, और इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो इन सब में हैगा वो रहेगा अपना 375 साइकोलॉजिकल लेवल। तो बहुत नियर बाय सपोर्ट है, पाँच पाँच पॉइंट के बनाए हैं बाद में, पहला सपोर्ट 10 पॉइंट का है, तो अगर नीचे पुल बैक बन रहा है तो इन्हीं लेवल्स पे कहीं ना कहीं स्ट्राइक लेके स्टॉक सपोर्ट डेफिनेटली बनते हुए नजर आएगा। तो ये अपने एज अ सपोर्ट हो गए और ऊपर के ये सारे हैंगे एज अ रेजिस्टेंस।
तो होपफुली यहाँ hindustan zinc क्लियर होगा आपको क्या मूव रहने वाला है, कैसा क्या चलने वाला है। ये भी बता दिया कि स्टॉक में तेज़ी क्यों आई, क्योंकि सिल्वर प्राइस राइज हुआ है, सर्ज हुआ है 2021 के बाद, अभी तक का इतना बड़ा मूव नहीं आया था। गोल्ड प्राइस और सिल्वर प्राइस दोनों ही आसमान छू रहे हैं, इसी वजह से hindustan zinc तेज़ी देखने को मिल रही है। बट ये सारी चीज़ें अपनी जगह हैं, स्टॉक के नतीजे डिपेंड करेंगे कि आने वाले दिनों में क्या मूव रहेगा। 30 अप्रैल को स्टॉक के नतीजे हैं, वेल थोड़ा समय अभी 20 दिन के, ऑलमोस्ट 20-21 दिन का, वहाँ से फिर डिसाइड हुआ कि hindustan zinc के अगर नतीजे अच्छे आते हैं तो फिर ये स्टॉक 500 पार करने में समय नहीं लेगा। अगर नतीजे थोड़े अनइवन रहते हैं तो फिर आप देखें स्टॉक में 500 से ज़्यादा उतना ज़्यादा मूव नहीं दिखेगा, साइडवेज की फॉर्मेशन रहेगी फिर स्टॉक में कुछ समय के लिए। तो कुछ ऐसे चलने वाला है hindustan zinc आने वाले दिनों में। तो होपफुली यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.